जूठी दिया है तेलंगणा में ब्रस्ता चार का जो खुला खेल चल रहा है इसका सबसे बड़ा नुक्सान यहां के युवाओं को उठाना पड़ा है तेलंगणा स्टेट पॉब्लिक सर्विस कमिशन स्कैम के बारे में कौन नहीं जानता है पिछले नौ वर्सों से तेलंगणा के लाखो नौ जवान सरकारी भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं लेकिन यहां के सरकार ने सरकारी नौक्रियों को अपने नेताओं की तीजोरी भरने का माध्यम बना दिया है साथियों तेलंगणा की बारा उनिवर्सिटिज में हार एजुकेशन को तबहा करके यहां की सरकार ने लाखो नौ जवानों का भविश बर्बात कर दिया है आज भी तेलंगणा की उनिवर्सिटिज में तीन हजार से ज़्यादा टीचर्स के पद खाली पड़े हैं आज भी तेलंगणा की सरकारी स्कूलों में टीचर्स की पंदरा हजार से ज़्यादा पोस्ट खाली पड़ी हैं क्या ये इन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के साथ विश्वास गात नहीं है क्या दोखा नहीं है क्या इन लोगों ने आप से वाइदा किया था कि हर बेरोजगार को तीन हजार रुपिये का बत्ता देंगे ये वाइदा करके भी तेलंगना सरकार ने नौजवानों को सरब दोखा दिया विश्वास गात दिया इन लोगों ने आप से वाइदा किया था कि गरीबों को दो बेडरुम वाले साथ लाग फ्लैट बना कर देंगे ये वाइदा भी यहां की सरकार पुरा नहीं कर पाई है ये लोग किसानों के एक लाख रुपिया तक के कर्च को माप करने की बात भी कहा करते थे लेकिन इस वाइदे पर भी इनकी सरकार ने तेलंगना के लोगों को सरफ विश्वास गात ही दिया है साथियों मुझे पता है कि तेलंगना की ग्रामिन पंचायते यहां के सरपन्स यहां की सरकार से कितने गुस्से में हैं कितने नराज है यह बीजेपी की केंद्र सरकार है जिसने तेलंगना की ग्रामिन पंचायतों को 12,000 करोर रुपिये से जादा सीधा देने का सुनिश्चित किया है यहां की ग्रामिन पंचायते जादा तर काम सेंट्रल फंड से ही करा रही है केसियार सरकार यहां ग्रामिन पंचायतों के सामने लगातार मुश्किल खड़ी कर रही है इसलिए तेलंगना की हजारों पंचायते भी अब यहां की परिवारवादी सरकार को पठखनी देने का इरादा कर चुकी है साथियों बीजेपी सरकार ग्रामिन अर्थ ववस्ता को मजबूत करने के लिए गावों में जादा से जादा खर्च कर रही है पैड़ी प्रोक्रॉर्मेंट के माध्यम से यहां के धान किसानों को पिछले नव साल में एक लाग तीस हजार करोड रुपिय से जादा दिये गए मनरेगा के तहर तेलंगना के गावों में करीब करीब 25 आजार करोड रुपिय का काम कराया गया है पी एम किसान सम्मान निधी के जरिय भी तेलंगना के करीब 40 लाग किसानों के बैंक खाते में 9,000 करोड रुपिय सीधे बेजे गये हैं पी-एम आवाज योजना के तहट जो करोडों घर बनाए गए है उनमसे भी हजारों करोड रुपिये ग्रामीन अर्थ बवस्ता में पहुचे है साथियों बीजेपी ने निरंतर प्रयास किया है कि किसानों को ससक्त करें उनके खर्च कम करें उनकी आए बढ़ाएं हमने लागत का डेड़ गुणा MSP देने का बादा किया था हमने वो गारंटी को पूरा करके दिखाया हमने दान की MSP पर रेकॉर्ड खरीदी करके हमारी गारंटी पूरी की हमने सुचाई के नेट्वर्क को ससक्त करने का बादा किया था वो गारंटी भी हमने पूरी की किसानों को कोल्ट्स कोरिज की दिक्कत ना हो इसके लिए दुनिया का सबसे बड़ी बंडारे नियोजना पर पुरा काम हो रहा है आप जानते हैं कि जो साथ मेगा टेक्स्टाइल पार्क देश में बनने वाले हैं उनमें से भी एक यहां तेलंगना में बनने जा रहा है इन सभी प्रयासों का घाप यहां के किसानों को होगा हमारे कॉटन ग्रोवर किसानों को होगा भाईयों बहनों तेलंगना की सरकार ने गरीद दलीद पिछडे आदिवास्यों को सिर्फ जूठे वादे दिये जूठी गोचनाएं दी लेकिन केंद्र की बीजेपी सरकार ने सही माइने में इन वर्गों को ससक्त किया है वारंगल सही इस पूरे खेत्र में बड़ी संग्या में आदिवासी और पिछडे समाज के लोग रहते हैं पहले किस सरकारों में हमारे आदिवासी भाई बेहनों के साथ सोतेला व्यहवार किया जाता था सडके हो, पीने का पानी हो, स्कूल हो, अस्पताल हो हमारे ट्राइबल भाई बेहन का नंबर सबसे अंत में आता था आदिवासी छेत्रों के विकास के लिए बीजेपी ने पहले की सरकारों की सोच और अप्रोच दोनों को बदल दिया हमने आदिवासी छेत्रों में सैकडों नए एकलब्य मोडल स्कूल खोले हमने वन उपत के सही दाम बेने के लिए MSP का दायरा बढ़ाया हमने जनदन केंद्रों के माध्यम से रोजगार के नए साधन तयार की आज आप देख रहे हैं कि इन आदिवासी छेत्रों में सिक्स लेन के फोर लेन के हाइवे बन रहे हैं इंडस्ट्रियल कोरिडोर बन रहे हैं मिशन बोड पर फोर जीन नेटवर्क के सुविजाएं तयार की जा रही है आदिवासी परिवारों में सिकल सेल एनिमेनिया के बहुत बड़ी दिक्कत है अब बीज़ेपी सरकार ने सिकल सेल एनिमिया को जड़ से हटाने के लिए भी अभियान शुरू किया है जातियों आज कल कुछ लोग चुनाओं से पहले जनता को गुमरा करने के लिए जूठी गारंटी लेकर आ रहे हैं बीज़ेपी चुनाओं के लिए जूठी बाते या जूठी गारंटी का नहीं बाटती अगर बीज़ेपी हर गरीब परिवार को मुपत राशन देने की बात करती है तो पूरा राशन गरीब के कीचल तक पहुंचता है बीजेपी अगर आईश्मान भारत काड़ देती है तो पांच लाख रुपिय तक का मुप्तिलाज हर गरीब परिवार को मिलने लगता है अगर बीजेपी घर घर टॉइलेट बनाने का ब्यान शुरू करती है तो हर गरीब दलित पीडित पिछरे आदिवासी के घर तर सुवीदा पहुंचती है अगर बीजेपी गरीब परिवार की बहनों को मल से जल देने का बरोसा देती है तो यह काम पूरा करके भी दिखाती है तेलंगणा की जनता ये सब कुछ अनुभव कर रही है इसलिए आज तेलंगणा की आकांचा है आज तेलंगणा की आसा पेक्षा है अपकी बार बीजेपी सरकार अपकी बार अपकी बार यपकी बार यही भाव मैं यहां वानंगल मैं देख रहा हूं पूरे तेलंगणा मैं देख रहा हूं भाईयो बहनों ये बड़ी संखा में आपकी मौझूद्गी हाईद्राबाद में उस परिवार की निंद हराम कर रही है और मैं देख रहा हूं अब तेलंगणा के लोगों ने भाजपा की सरकार बनाने का फैसला कर लिया है कि मैं फिर एक बार आप सबको बहुत-पहुत सुपकामनाई देता हूं बहुत-बहुत धनवाज मेरे ताथ बोलिये भारत माता की इस दोनों हाथ उपर से कर के पूरी ताकत से बोलिये भारत माता की जैड़्या प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने तिलंगाना के वारंगल में संबोधन किया है और इस द्वारान पी ए मोधी का केसीयार पर हमला पूर जोर देखने को मिला प्यारेस ने जनता को तोड़कर रखा है ये कहा प्रधानमंत्री ने तिलंगाना की जनता को यूबाओं को सम्भूदित कर रहे थे प्रधानमंत्री सरकार की ओर से विश्वात घात का जिक्र प्रधानवंतरी ने किया और कहा कि किस तरीके से केंदरी सरकार ने बीजेपी ने बैतुरीन काम किये है पेम मोदी का के सियार पर हमला देखने को मिला इस दौरान प्रधान मंतरी जम कर गरस्ते बरस्ते नजर आए और इस दौरान उन्होंने कहा कि युवाओं के साथ विश्वात घात सरकार ने किया है